राम राम जी, कैसे हो आप सब? आप सबका स्वागत है Village Life with Seema में। और इस टाइम पे एक बज चुका है, एक बजने में पाँच मिनट रहती हैं, जिससे हमने अपना व्लॉग स्टार्ट कर दिया है। और आज दिन है सोमवार। आज मम्मी की तबीयत बहुत ज़्यादा डाउन हो रही है। तबीयत तो कल भी डाउन थी, लेकिन आज बिल्कुल ही डाउन हो रही है। अब मैंने खाना खाया है, कपड़े बदले हैं और फिर मैंने सोचा चलो व्लॉग स्टार्ट कर लेते हैं, क्योंकि व्लॉग भी बनाना ज़रूरी होता है। तो आज हमारा साइंस का पेपर था और परसों हमारा पंजाबी का पेपर है, आखिरी है वो सबसे। हो गए पेपर तो हाँ, इसलिए मैं जल्दी आ जाती हूँ स्कूल से। तो अब हम काम करेंगे घर पे, क्योंकि घर का बुरा हाल हो रहा है। और कल तो मैंने और मम्मी ने कर दिया था, सुबह तो मैंने कर दिया था, लेकिन फिर मम्मी को पसंद नहीं आया। फिर शाम को हमने किया काम दोबारा से। तो चलिए अब काम कर लेते हैं।
राम राम जी, नमस्ते, जय श्री श्याम, राधे राधे। कैसे हो आप सब? आप सबका आपके अपने channel village life with Seema में स्वागत है। दिन है मंगलवार और ये सुबह का टाइम हो चुका है। वैसे तो <laughs> व्लॉग राधा ने कल स्टार्ट किया था कि मम्मा मैं व्लॉग बनाऊंगी, पर शायद ये क्लिप निकालना भूल गई, काम भी इसने किया था क्योंकि कल मेरी तबीयत ज़्यादा ख़राब थी। दोपहर तक तो बिल्कुल ही ख़राब थी, तीन चार बजे तक तो। फिर मास्टर जी दवाई लेकर के आए थे तो इन्होंने दवाई दी, उसके बाद थोड़ा थोड़ा आराम होना मुझे शुरू हो गया था। और इन चार पाँच दिनों में ना मुझे सब तरह के दर्द हो गए <laughs> पता नहीं क्या क्या, मतलब एक चीज़ ठीक हो रही थी, दूसरी ख़राब हो रही थी, दूसरी ठीक हो रही थी, तीसरी ख़राब हो रही थी। तो इस तरह से आज मुझे ये लगा है कि पता नहीं मैं कितने दिनों में ठीक हुई हूँ, और अच्छा भी लग रहा था। और आज मेरे को ये भी लग रहा था कि मैं बहुत सारे काम निपटा दूँ आज अपने। तो आराध्या यहाँ पे लड्डू को स्नान करवा रही है और फिर अपना जो बाकी काम है वो करेगी, थोड़ी बहुत मम्मी की हेल्प कर देगी, बाकी तो और क्या करेगी। और ये जैसे करती है ना, ये पूरे उससे करती है। अब देख रहे होगे आप लोग, मतलब बहुत प्यार से नहलाया, फिर बहुत ही प्यार से कपड़े पहनाएगी, इत्र लगाएगी, चंदन लगाएगी, सारा श्रृंगार करेगी, है ना, बीच बीच में इनका <laughs> लाड दुलार भी करेगी। तो मुझे अच्छा लगता है जब ये सेवा करती है तो मुझे अच्छा लगता है। लेकिन कई बार भी बच्चा जल्दबाजी में स्कूल चला जाता है, नहीं कर पाता है, लेट होता है, तो फिर हम सोचते हैं कि चलो हम कर देंगे पीछे से। मैं तो नहीं करती क्योंकि पता नहीं क्यों मैं नहीं कर पाती ये सारी चीज़ें। हालांकि मैं अब सोच रही हूँ कि मैं किया करूँगी, अच्छा लगता, अपने मन की शांति के लिए हमें करना चाहिए। या फिर ये लगा लो कि मुझे ये होता है कि भाई हाँ करने वाले हैं, क्योंकि जैसे मेरी माँ काका भी कर देते, पहले तो मेरे काका ही करते थे, मतलब जो दिया लगाने का काम है वो नीचे तब मंदिर था, अब ऊपर मंदिर हो चुका है तो वो नहीं आते हैं ऊपर। तो अब ये होता है कि भाई मेरी माँ कर देती है, फिर आराध्या कर देती है।
लेकिन खुद को भी कुछ ना कुछ तो करना चाहिए। <laughs> और अच्छा लगता है, अपने मन को थोड़ी सी शांति रहती है। मन में एक हमारे कई बार अजीब सा डर हो जाता है बिना ही किसी रीज़न के। होता है ना कई बार हम दुखी सा महसूस करते हैं लेकिन रीज़न कुछ खास होता नहीं है, तो भी उन सब चीज़ों के लिए उनमें थोड़ी सी हमें राहत मिल जाती है इन सब काम करने से। तो आज सुबह सुबह मैंने जो दोनों बेड है ना वो खोल लिए थे क्योंकि मुझे कुछ कपड़े निकालने थे और मैंने सोचा कि चलो पहले मैं यही काम करती हूँ, क्योंकि मुझे भी सुबह में ही पता चला भाई मेरे मामा आए हुए हैं, मतलब जो मामसरा है वो। और फिर मैं सोचा कि चलो मैं कपड़े निकाल करके ना दे देती हूँ। सोच तो मैं कई दिनों से रही थी कि निकाल करके मैं रख दूँगी, या तो फिर कोई अम्मे से जाएगा वो ले जाएगा, या फिर उनका चक्कर लग गया तो वो ले जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे कपड़े थे जो आराध्या जया को छोटे हो चुके थे, सर्दियों के भी गर्मियों के भी, या फिर कुछ कपड़े ऐसे होते हैं क्योंकि बच्चे ना फिर आनाकानी करने लग जाते हैं थोड़ा बड़े होने के बाद। हालांकि ज़्यादा तो मैं नहीं इनकी चलने देती भाई, इतना इनमें वो नहीं है कि भाई हाँ मैं बोल दूँगी और फिर भी उस कपड़े को नहीं पहनेगा। हाँ ये हो जाता है कई बार आराध्या बोल देती मम्मी मेरे से ये नहीं पहने जाते, मुझे ये चुभते हैं। जैसे फ्रॉक के लिए तो बोलती ही बोलती है, फ्रॉक और सूट सलवार ये चीज़ें तो अब ये बिल्कुल भी पसंद नहीं करती। इसको बस ये है लोअर टी शर्ट या जीन्स टॉप, बस यही कपड़े हों तो वो ज़्यादा खुश होके पहनती है। फ्रॉक मैंने इसके पहले भी कई दे दिए थे और आज भी मैंने डाल दिए थे, बट अब तो मैंने इसके एक दो ही रखे होंगे मुश्किल से, लगभग सारे दे दिए हैं। और मेरे को होता है भाई मेरे को फ़्रॉक अच्छे लगते हैं <laughs> कि लड़की फ़्रॉक पहनने पर ये मना कर देती है। और जैसे जब हम डांस क्लास में जाते थे ना तब कई सारे कमेंट आए थे कि बेटी को सूट पहनाओ और कंफर्टेबल रहेगी डांस करते टाइम पे। तो मैंने इसकी दो मंगवाई उस टाइम पे, लेकिन ये नहीं पहनती है। वो इसने दो तीन बार मुश्किल से पहनी होंगी, एक दो बार ये पहन के गई होगी, वो भी मैंने इसको मुश्किल से पहनाई थी। अगर फ्रॉक भी पहनाती हूँ ना तो उसके नीचे भी ये बोलती फिर मम्मी या तो जीन्स की पैंट दे देना या फिर पजामे दे देना पूरी, तब फ्रॉक पहनूंगी। तो फिर इसको नहीं अच्छे लगते तो फिर मैं भी ज़्यादा नहीं बोलती हूँ कि चलो ठीक है, जो भी बच्चे का मन कर रहा है पहन लेगा। और अभी यहाँ पे जो कंबल है वो मैंने तय लगा करके रख दिया है। ये मैंने धोया था कि धो करके रख दूँगी, पर भाई हमारे मास्टर जी ने कुछ ज़्यादा ही सर्दी लग गया है, उन्होंने बोल लिया कि नहीं मेरे को तो ठंड लगती है, मैं तो कंबल ही ओढ़ के सोऊंगा। और यहाँ पे मैंने लगा दी है मशीन। सोच तो मैं सुबह से ही रही थी कि मैं मशीन लगा लेती हूँ, फिर मैंने सोचा नहीं कपड़े थोड़े से हैं आज, बाकी और काम निपटा लेंगे, कपड़े फिर धुल जाएंगे। फिर मुझे याद आया कि भाई कल अमावस्या है, कल भी कपड़े नहीं धुलेंगे, और फिर वीरवार है तो वीरवार को भी नहीं धो सकते, तो इसलिए मशीन आज ही लगानी पड़ेगी, वरना फिर दो दिन बाद तो और ज़्यादा हो जाएंगे। और ज़्यादा कपड़े तो नहीं थे, कपड़ों का तो बस एक दो चक्कर ही होना था क्योंकि अभी धोए ही थे मैंने सारे। और बेडशीट वगैरह भी धो दी थी मैंने सारी, जो बिछाने वाली हैं वो, बस जो ओढ़ने वाली है ना हमारी वो रहती थी तीन चार, तो वो भी धुल जाएंगी, साथ में कपड़े भी धुल जाएंगे। और यहाँ पे मैं बैठ गई हूँ अपने जो प्रेस किए हुए कपड़े हैं वो लेकर के रात में मैंने जो सारे कपड़े हैं ना वो प्रेस किए थे, क्योंकि कल जैसे काम तो हो ही गया था और फिर मेरी थोड़ी सी हिम्मत हो गई थी दवाई लेने के बाद। फिर मैंने सोचा कि चलो बैठे बैठे मैं प्रेस का काम तो निपटा ही लेती हूँ। तो ये कपड़े मैंने प्रेस किए थे, अब इनको अलमारी में लगा दूँगी। और जो वो थैला रखा हुआ है उनमें ऊपर वालों में तो बच्चों के जो नए कपड़े हैं जो कभी कभार काम आते हैं भाई कहीं पे जाना ही है या फिर शादी ब्याह में, तो वो मैंने डाल करके रख दिए थे। और उसमें मेरे जो नए सूट हैं वो रखे हुए हैं। बस पहले वाले तो मैंने तीन ही रखे हैं, बाकी मैंने सारे पहनने लगा दिए। अब एक मेरा मैरून सूट है जो मैंने दो बार ही डाला, एक मैंने पिछली बार करवे पे डाला था वो भी मैंने कुल दो बार ही डाला है थोड़ी थोड़ी देर, और एक मैंने एक ही बार डाला था जो मैं अनारकली लेके आई थी पर्पल कलर का। बस वो तीन सूट मैंने रखे हैं, बाकी तो मैंने सारे ही पहनने लगा दिए। और चाहे फिर मेरे जो अब सिले हैं या फिर सिलने के लिए मैंने दे रखे हैं उनके दुपट्टे वगैरह मैंने इसमें रख दिए थे। तो जब सारे सूट सिल करके आ जाएंगे ना तब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी भाई मेरा जो न्यू सूट कलेक्शन है वो।
दूंगा ये ऐसे
ऐसे ना जब बोल रहा है।
और फिर
हाँ तो ही शाना और तो सारे वो ही हैं।
मम्मी मम्मी और कुछ नहीं।
थोड़ा गई
सोल दस सोल दादी होती ना काली
पूरा करके डिटेल दे दे।
काली।
और मौसी ज्योति आएगी हैं मुंह में बोल को नहीं।
मामा मौसी माँ दियो दियो
वीडियो बना।
हाँ मम्मा सीमा वीडियो। ये नए कपड़े हैं, ये घर पहनने के को नहीं, ये तो जब शादी में जाओ ना कहीं बाहर जाओ तब पहन के हैं।
हाँ पापा
सही सही करो, सही बांधो इसको।
के पापा कपड़े डाल जा चलो। हाँ माँ है है मासी माँ ना आई ना आई क्या कुछ छोरी है
देखियो यो तो हर बार नु कहेगी ना आया यार, मैं हर बार नु कहूँ ना आया है।
उल्टा काम हो रहा था रकम तो दे दे कपड़े बेचारे ने क्यों बिरान माटी कर रही थी।
पत्ते दे कौन से पत्ते पारेगा?
तो जो सारा सामान है वो मैंने सेट कर दिया है, जो भी जहाँ पर रखना था। साथ में मशीन लगा दी थी, तो कपड़े भी धुलते रहेंगे और साथ में अपना जो काम है वो भी हो जाएगा। तो यहाँ पे आराध्या लगा रही है झाड़ू, कई बार ये अच्छी भी लगा देती, कई बार छोड़ भी देती है तो दोबारा लगानी पड़ती, लेकिन बच्चे को काम लगाना पड़ता है भाई ये सोच करके। कई बार तो मेरा मन ना इतना वो हो जाता है कि भाई क्यों इसे मैं करवा रही हूँ, मुझे दोबारा तो करना ही पड़ता है। लेकिन फिर ये है कि करवाऊँगी तभी तो इसको आदत पड़ेगी, वरना फिर इसकी यही आदतें बन जाएंगी और बड़ी होने के बाद ये करेगी तो फिर इसको आलस आएगा।
तो ये है कि थोड़ा थोड़ा सा काम बच्चे पे करवाता रहना चाहिए भी, ताकि उसको आदत रहे काम करने की। अब आ गई थी मैं किचन में, यहाँ पे सबसे पहले जो बर्तन है सारे वो लगा दिए हैं, बास्केट साफ़ करके बर्तन साफ़ करूँगी और फिर जो काउंटर टॉप है उसको अच्छे से साफ़ करूँगी। और ये जो वीडियो है वो भी मैं आज ही एडिट करके डालने का सोच रही हूँ, तो इसमें भी फिर टाइम लगेगा। और आज वॉइस ओवर में भी इतनी ज़्यादा दिक्कत आ रही है क्योंकि बच्चे घर पे हैं, तो मैं अंदर वॉइस ओवर कर रही हूँ, वो बाहर शरारत कर रहे हैं, तो उसमें क्या है ना, बार बार मुझे अपनी जो वॉइस ओवर है वो कट करनी पड़ रही है। और दो तीन दिनों से लगातार कमेंट आ रहे हैं गुड़िया की तबीयत कैसी है, क्योंकि दो दिन से ना मेरा व्लॉग गया और ना ही रितु का आया है, तो इस करके होता ही है, देखो सबको ही होता है वही कैसी तबीयत है, ठीक है अब कैसी है। तो गुड़िया की भाई हमने सर्जरी करवा दी है क्योंकि लास्ट ऑप्शन यही बचा था। दवाइयों से जितना ट्रीटमेंट होना था वो हो चुका है और उससे आराम नहीं हुआ तो फिर डॉक्टर ने बोला कि भाई सर्जरी करवा करके देख लो, तो सर्जरी उसकी करवा दी है। और बाकी बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे हॉस्पिटल के लिए बोल रहे हैं वहाँ ले जाओ यहाँ ले जाओ। देखो जी सलाह तो देते ही हैं, सभी देते हैं और सबको यही होता है भाई अब जहाँ पे मेरे को आराम लग गया मैं तो उसी डॉक्टर को सजेस्ट करूँगी, उसी हॉस्पिटल को करूँगी कि वहाँ ले जाओ, वहाँ अच्छे हैं, वहाँ जाना चाहिए आपको। लेकिन जहाँ पे माँ बाप का मन मानता है अपने बच्चे को वो वहीं पे रखते हैं, ना आप लोगों के कहने से कुछ होता है ना मेरे कहने से कुछ होता है। उनका जहाँ पे मन मान रहा है वो अपने बच्चे को वहाँ पे रख रहे हैं। और टेंशन तो सभी को होती है, चिंताएं भी सभी को होती हैं, पर वही बात है कई चीज़ें हाथ में नहीं होती हैं तो कुछ कर भी नहीं सकते। और जैसे वही बहुत सारे कमेंट कि आप पितरों का रख दो, आप ये कर दो, आप माता का रख दो, गुड़गांव वाली माता का रख दो, है ना, या फिर मेरी मम्मी के लिए भी बोल रहे हैं। तो भाई कुछ नहीं, सारे किस्मत आगे खेल हो रहे हैं। और धोख पूज तो देखो हम उस टाइम पे जब जिस टाइम हम रितु ना लेके गए थे हॉस्पिटल में, उस टाइम भी हम सबका जो भी कुछ रखना था हम सब रख के गए थे, ठीक है। उस टाइम भी कोई कसर को नहीं छोड़ी थी। फिर भी हमने गुड़िया की तबीयत ख़राब होने के बाद डरदिया ने भाई दो दो बार रख दिया कि चलो कोई बात नहीं, जो रख रखे थे वो भी दोबारा तो फिर सारे रख दिए। अच्छा दुकान दे तो जब दुकान का तो टाइम को नहीं दिया, सवा महीने की हो पीछे हमने यो भी था भाई वहाँ पे भी दुका के ले आवांगे, जड़ा भी हमारी जो धोख पूज होवे सारा लेके जावांगे। गुड़गांव वाली के भी रख दिए थे, पितरा के भी रख दिए थे, सबके रख दिए थे। देखो हमने तो अपनी तरफ से याद कर कर के या सब पे पूछ पूछ के भी सब कुछ कराया है, सब कुछ, इसी कोई चीज़ को नहीं छोड़ी थी भाई हाँ यह चीज़ याद नहीं रही या फिर इस कारण तक यह चीज़ वो है। बाकी वो बात है जब कुछ दिक्कत हो जाया करे ना, जब सारी बातों में ध्यान चला जाया करे, कदे नू हो गया हो, कदे इस चीज़ की कमी के कारण रह गया हो, कदे धोख पूछ में कमी रह गई हो, कदे किसी का ना रखा हो, है ना, ये सारी चीज़ें।
तो दिक्कत तो बतेरी माच रही है, क्योंकि वह बात है अपने घर आउंदे ही भाई देखो श्राद्ध चल रहे हैं, है ना, सब अपना दो रोटी गां की काढ़े हैं अपने सुख शांति खातर, अपने जो भी बड़े गए हैं भाई घर में उनका श्राद्ध भी निकाले हैं, पर ओड़ा तो कुछ नहीं होने पा रहा। इब कल ने मेरी माँ का भी श्राद्ध है अमावस्या ने, तो वहाँ पर ही ज्योति गई है। मैंने भी फ़ोन करा था क्योंकि वह हॉस्पिटल में थी दो तीन दिन तक, तो फिर मैं कहा चलो मैं चली जाऊँगी, कल न चली जाऊँगी। तो फिर वह बोली कि हम आ गए थे मैं और रितु, रितु तो वापस तो फिर बुला ली डॉक्टर ने भाई आना पड़ेगा, और ज्योति है वहाँ पे तो ज्योति श्राद्ध निकाल गया होगी। इब दो साल हो गए थे हमने बिल्कुल भी टेंशन को नहीं थी, अपना आप निकाले थी, पर इब मजबूरी है भी, इब अपने होगी थी लगभग डेढ़ महीने की होगी थी लड़की, अपना सब अपना अपना काम लाग गए, मैं भी अपना काम करें हम भी अपना काम करा। किसने कितना टाइम हुआ है बैठने का, एक मिनट का भी टाइम को नहीं होता आदमी ने ठीक ठाक में, तो वो भी अपना सवेरे दुकान पर जावा था, रात ना आवा था, इब उसका भी सब कुछ छूट रहा है। पर यो है कि चलो कोई बात नहीं भाई, दिहाड़े भर के बैठ के पीसा ला के छोरी ठीक हो जाओ, वो भी सबसे बड़ी बात है। और अभी तो बाकी रखेंगे भाई, आ रहे थे कमेंट की हॉस्पिटल से छुट्टी मिल गई क्या, तो जी हफ्ता दस दिन तो है ही है, बाकी ज़्यादा दिन भी रख सके हैं, तो ये तो टाइम लगेगा हॉस्पिटल में। और जो कपड़े हैं वो मैंने निकाल दिए थे, पानी में को निचोड़ के डाल दिए हैं ड्रायर होने, और बाकी जो काम है वो भी सारा निपटा दिया है। ये जो स्लैब है ना वो मैं देखूँ थी, मैं कोलिन गल्ला साफ़ कर दूँगी गैस ने, फिर मैंने देखा कि कोलिन तो ख़त्म हो रहा है, और यूँ मैंने ना पूरी मतलब पाँच किलो की जो पिप्पी है वो मंगवा ली थी कोलिन की, क्योंकि यह ठीक रेट में पड़ गई थी। यहाँ पर बोतल सी लेके आना ये महंगी पड़ा है, तो इसने अपने ही बोतल में भर के और कर ले अपना जो भी साफ़ करना है। इससे यो है कि जैसे गैस है, शीशे हैं, या फिर कई बार मैं ये जो कैबिनेट सी बन रही हैं इस पर भी लगा दिया करूँ, अलमारी पर भी जो लकड़ी वाली अलमारी है, इस तो फिर बहुत अच्छे से साफ़ हो जाए भी, जैसे कोई दाग वगैरह है ना वो उसके निशान नहीं रहते। और गैस भी ना हम गिल्ला कपड़ा और सूखा कपड़ा चाहे कितनी बार लगा लें फिर भी थोड़ा बहुत निशान से रह जावे हैं, तो इस तो फिर अच्छे से साफ़ हो जावे हैं। तो यहाँ पे बस इसने अपना रख दूँगी। और जो लकड़ी वाली अलमारी है मतलब शू रैक है, उसके लिए भी आ रहे थे कमेंट कि कितने का बनवाया, तो वो चार साढ़े चार या साढ़े चार हज़ार का कुछ ऐसा ही बन रहा है, ठीक है। दो बनवा लिए हमने शू रैक के चक्कर में। पहले वो जो बड़ी है जो ड्राइंग रूम में रखी वो भी हमने शू रैक के बनना दिया था, पर मेरी माँ फिर जाके नू कह आई कि बड़ी बड़ी बना दियो, कपड़े भी रखे जावेंगे, तो फिर उनने और बड़ी बना दी, फिर उसमें तो इतनी बड़ी में के हम <laughs> जूते रख दें, फिर हमने यह दूसरी या बनवाई। तो इसमें भी नू है नीचे दो रखने हम अपना जूते चप्पल रख दें, ऊपर बाकी ऊपर और सामान रखा जावा है जो भी हुआ। तो चलो भैया आज के व्लॉग में इतना ही। मुश्किल से ही मैंने वॉइस ओवर की है इस व्लॉग की, तो बहुत दिक्कत हुई, मतलब जैसे मैं शुरू शुरू में करती थी ना उसमें मेरे को बार बार <laughs> अपनी वॉइस कट करनी पड़ती थी, आज भी वही हालत थी, वरना मैं अपना लगातार बोलती हूँ और कर देती हूँ, टाइम नहीं लगता मेरे को। पर आज थोड़ी सी हो रही थी, पता नहीं क्यों दिक्कत आ रही थी। तो कैसा लगा आप लोगों को व्लॉग ज़रूर बताना कमेंट करके। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए फिर बाय बाय, टेक केयर।